एक स्पोर्ट्स की बायोपिक बने और उसमें एक रॉक ट्राक ना हो, ये कैसे हो सकता? हाथों में बजलिया, चुमिश में आ विया, हाथों में बजलिया, चुमिश में आ विया, हाज के इताल अपर ये, हम कर करेंगे ताइटल ट्रैक आफ तो मूवी तूफा, लेट्स बिगिन, सबसे फ़र्स गाने में हम एक E-7 chord पकड़ेंगे जो है 7th fret पे of the A string एक बार आएगा, middle finger B8 पे और ring finger D9 पे और एक pinky finger आएगा on B10 सबसे फ़र्स हम एक pluck करेंगे on the A and B string और यह pluck करने के बाद में हम यह 10th fret को pull off करने के बाद में हम यह 10th fret को pull off करने के बाद में और फिर हम यह middle finger को भी उठा देंगे तो हम पकड़ेंगे 7th of B और G और D9 और फिर यहाँ पे BGD बजा देंगे और वापस मिदल फिंगर रखके BGD यह पूरा पाटन जो E minor chord पर है ऐसे बजाएगा pluck A B G D middle finger अटा दो B GD और फिर मिदल फिंगर रखके BGD और इस पाटन को दो बर बजाएगे इसके हम जाएंगे जो chord है D major पर, D major यहाँ पर बाहर आएगा A string 5th fret Ds G और B strings 7th fret पर यहाँ पर B8 पर एक फिंगर पिंकी फिंगर आ जाए तो यह 5 7 होगा और यह 8 होगा यहाँ पर A और B strings पर आपसे प्लक करेंगे पिंकी हटाके हम बजाएंगे A, B, G, D, Pinky राखेंगे BGD, Pinky राखेंगे B, G, D, Pinky राखेंगे B, G, D, Pinky राखेंगे B, G, D, Pinky हटाएंगे B, G, D और फे नेक्स कोड हमारा C major होगा, E string 3rd fret D5, G5, B5, C major नहीं हम सिंप्ली करेंगे, प्लक, A, B, G, D, D, G, D, B, G, D सो यह हो गया हमारा पूरा इंट्रो ऐसे इसकी नाइलाउन स्ट्रिंग इंट्रो के दौरान पीछे एक लीड गटार थीम बजेगा जोसमें नोट्स हो जाएंगे D5 G5 G4 इसी चीज को वापस से पूरा रिपीट करें और यहां पर बजेगा D5 G5 G4 D0 D5 A7 और फिर इसके एंड में एक हार्मानिक बजेगा D और G 12th fret पर यहां पर इसके लिरिक्स वाला आजाएगा यहां पर कॉड्स भजेंगे E माइनर जी मेजर डी कोड और सी यहां पर आप मेभी सिंगल स्ट्रॉम्स ले सकते हैं या आर्पीजों ले सकते हैं अगर आर्पी जो इसकुछ करने दो सिंटों सा कुछ लिए हम बना सकते हैं इसमें या ऐसे कुछ हो सकता है एक अच्छा क्लीन पाच्च की इस सॉंग में जरुत होगी तो इसका लिंक अल्रेडी यहां पर है मैंने बनाया हुए लेसन इसके लिए थोड़े मौज होंगे कौज में आपको बता देता हूं अगर आप बजाएंगे तो यह भी पाव कोट सी है बर इसमें हम क्या करेंगे कि बार कर देंगे फिर्स फिंगर से और इसको छे स्ट्रिंग्स पर बार करेंगे सो हमें मिलेगा यह कोड़े सी सस्टू सिमिलली आप डी पाव कोड के लिए से ले सकते जो है एफाई दी सेंग जी सेवन विद लोगी फाइव सॉंग में एक ऐसा रिदम बजेगा जब तूफा माला सेक्षिन आएगा यहां पर पाव म्यूटिंग करेंगे अंदर राइट हैंड पाम्यूटिंग करते हुए हम बजाएंगे सारे कोड्स एपाव कोड्स सिमिलल यह आप सारे कोड्स के लिए फॉलो करना यहां पर दी प इस दौरान पीछे का उक्टेज वजाएगा यहां पर एस्टिंग फिफ्ट फ्रेट बजेगा जी सेवन जो दी ओक्टेव है वह बजेगा और यहां पर हम इसी शेप को दो फ्रेट या तीन फ्रेट पीछे लेकर बी पे ले आएंगे ऑन दे सेकंड फ्रेट ठीक है इसके दौरान पीछे बजता है फॉर फॉर सें सेकंड साइकल्स आप बजाएंगे डी डी इसका इनवे इसका इनवे बीप अफर बाक इन फॉर्थ आप करेंगे यहां पर फॉरास लाइट स्लाइट पर है यहां पर आपको हिटिंग करने की जरुदर नियां आप च तूँज शुचा सकते हैं पर फिर नेक्स पार्ट आजाता है जो ठोड़ा हाय रे थर्ड टाइम पर यहां पर हम जाएंगे नाइन फ्रेट पर और सेवंध प्रेट पर सीम रिफ वही होगा ठीक है, this is F sharp and E, so फिर इसके बार में आप जाएंगे, जो 10th fret है, सब oktaves है 9, 7, 5 और यह वापस से repeat हो सकता है कभी एक बार होगा कभी दो बार होगा सॉंग सुन लेना उसके लिए यह फॉर्स कॉरूस के यार ने वापस है सॉंग में छोटा सा मिनी सोलो आ जाएगा आपर हम शुरू करेंगे इस्ट्रिंग 7th fret फोड़ा सा वाइब्राटो दे सकते है और फिर बी 7 8 10 7 7 on E वापस है तो यह लाइन 2 3 फो सेकेंड लाइन बजाएगे 7 7 7 B10 B8 और फिर आप B8 से B10 स्लाइड कर देना और फिर B8 B7 G7 और देन स्लाइड कर देना और इसके एकदम एंड पे आप इस्ट्रिंग 12 फेट पर हार्मोनिक कर देना है सेकिंड कोर्स के आप में गिटार सोलो वन रिपीट हो जाता है तो इसको में वापस से थोड़ा सा वेरियेशन जै और बता देता हूं यहां पर दी फाइव बजाएगा जी फाइव जी फाइव धी फाइव और फिर दी फाइव और फिर दी सेवन पर हामर करेंगे फाइसे लिए और फोड़ा कड़क वाला हामरा उंची है वाइबराटोस के उपर अल्रेड लेसेन बना देख ले ना और रिपीट हो जाएगा और फिर A7 पर आजाएगा, अगर आप चाहे तो A7 पर हैमर कर सकते हैं, स्लाइड कर सकते हैं, और फिर बार में गाने का एक रिफ आता है, जो एक हेवी मेटल रिफ वोलूंगा मैं, जो थोड़ा सा फ्रिजिन मोड का है, तो रिफ है ऐसा कुछ, इसमें हमारे नोट्स बजेंगे, जो है E, और इसमें हम यूज करेंगे, पार म्योटिंग और डाउन डाउन अथोड़ा सा मेरा गेन हाई हो सकता है, इसमें, आप चीजिए तो थोड़ा लो गेन में शुरू कर सकते हैं, तो डाउन डाउन अप, डाउन फिर बार में बजेग फिर इस ही को हम है वी गेन में कर सकते हैं और इसमें वापस है हम पाम्यूटेड ही राखेंगे जाधा तर, आप उपन कर सकते हैं बिए जिश में इफ यू लाइक, बट इन्ही नोट्स को पावर कॉज में करनोड कर देंगे, तो वो नोट्स ऐसे हो जाएगे, तो यह फ्रीफ फाइफ, एटू, और फे ट्रीटू, और इप फाइफ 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 फाइफ, जिसका अपने सॉंग को वापस है कोरूस आ जाता है, जो है तो फाइफ, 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 ठीक है, तो पार्ट्स ऐसेम और एक आउड्टो का इटा सोलो आता है, तो हम जाते है आउट्रो के गिटार सोलो में, तो हम सबसे फ़र्स शुरू करेंगे, एस्रिंग सेवं फ्रेट पर, नोट्स ऐसा जाएगे, तो इसमें नोट्स बजेंगे, डी स्रिंग 12, 14, फिर हमर ऑन करेंगे, और जी इलावन तो जी, 12, हमर-on, पुल-off, पुल-off करेंगे, फम 14 तो 12, ए 14, और हमर-on 12 तो 14, तो आपस ही आला, रिफ बच सकता है, या लिख बच सकता है, और एंड में एक और पार्ट करेंगे, 12, 14, 12, हमर-on, पुल-off करेंगे, और A14, तो फुल सेकेंगे, repeat, और फिर हमर-on, पुल-off, A14, फिर एक लाइन बसती है, जिस में थोड़ा सा हार्मनाइजिंग आप कर सकते है, अगर आपको आता है, हार्मनाइजिंग बे अगर एक लेसन ची तो मुझे प्लीज कॉमेंट करेंगे, हार्मनी, और में इसके आरह में एक लेसन बन सकता, इस और एक लाइस में 15 आना है, और फिर बजएगा, फिर नवरात्री की लेखा ही है, ओके से यहां पर बजएगा B17, वापस से 17, पुल-off करके 15 पे गए, तो 17, पुल-off, G16, और B15, पुल-off from 17 to 15 on B, जो, फिर बजएगा B15, पुल-off करेंगे, तो 17 पुल-off करेंगे, फिर बजएगा B15, तो इसको दो बार करेंगे, और फिर हम एक बेंड करेंगे B17, और यालो ओविसली होल स्टेप बेंड है, so this B 17 is E note, bend to an F sharp और फिर उसको हिट करेंगे माँ पर, so bend किया और F sharp note पॉंच नहीं हिट किया और नीचे लाया, 17 बजाया और यह जो G note है, which is 20th fret 20 को bend करेंगे whole step, और फिर बजाएंगे 20, और फिर जो लास्ट वाला tail end है, जो लास्ट के दो लाइन से वो कर ले तो है, यहां पर first हम slide करेंगे to G 16 और फिर B 15 बजाएंगे, और फिर bend करेंगे B 17, अब यह whole step bend है, और फिर whole step करने पर हम E से F शाप गए, और वहां पर हम उसको और half step आगे bend करेंगे without hitting, so और फिर 17 बजा देगे, फिर वापस से pull off करेंगे 17, 15, G 16, B 15, यहां हम वापस से वही वाला bend whole step वाला दो बार करेंगे, और उसके आद में तीसरी बार उसको और पुछ करेंगे, और फिर नीचे लाके B 17 पर play करेंगे, और फिर last line है जो song का, इसके आद में हम इसको slide करेंग into G, G 21 और बजाएंगे उसके अने B 20, और फिर B 22 को bend करेंगे, इससे एक फाइदा होदा है कि हम fret एकदम आखरी आले fret पर आजाते हैं, यूजली गिटार्स के, उसको bend करेंगे whole step, और फिर उसको hit करके release करेंगे, और फिर 20, 22 बजाएंगे, पर इसे करके हमारा guitar solo पूरा हो जाता है, पर इसे करके हमारा guitar solo पूरा हो जाता है, पर लोग मुझे पुछते कि, do I provide online classes, तो हाँ, अभी online classes चल रहे हैं, और बहुत सारे लोग को advanced and intermediate and even beginners can contact, और उनको कोई और techniques में सुधार चीए, आप मुझसे Instagram पे, इस handle पे connect कर ले, and then, मैं आपके लिए work out कर ले ताँ, some one-on-one classes or group classes at very affordable rates, thank you.